नमस्कार दोस्तों, मैं हूं NAMRATA BHADAURIA Indian YouTuber और आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो दोस्तों, क्या आप भी परेशान हैं अपनी डायबिटीज़ से, यानी कि शुगर से? आपकी डायबिटीज़ 380 या फिर 480 रहती है और आप बहुत सारी दवाइयाँ भी खा रहे हैं, लेकिन आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल नहीं हो रही है और ख़त्म भी नहीं हो रही है। तो दोस्तों, वीडियो में बने रहिए, वीडियो देखना पूरा। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा सरल घरेलू उपाय बताऊंगी कि इस उपाय को अगर आपने कर लिया तो रिजल्ट आप पहले दिन से ही देखना। आपकी जो डायबिटीज़ है, कितनी भी बढ़ी हुई डायबिटीज़ हो, वो डायबिटीज़ धीरे धीरे नीचे आएगी और जब आप इस नुस्खे का सेवन करेंगे तो ये डायबिटीज़ धीरे धीरे आपकी ख़त्म हो जाएगी जड़ से। तो चलते हैं वीडियो की ओर। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, दोस्तों हम शेयर कर देना और चैनल को कर लेना सब्सक्राइब अगर आप न्यू जुड़े हैं। और सब्सक्राइब करने वाले उसके बगल में जो बेल का आइकन है प्लीज़ आप उसे जरूर प्रेस करना, साथ ही साथ ऑल पर प्रेस करना। इससे हुआ ये जो नई वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। अब बात करते हैं वीडियो की। तो दोस्तों, सबसे पहली सामग्री यहाँ पर हमें लेना है वो है दोस्तों अलसी। आप सभी लोग जानते हैं डायबिटीज़ को कम करने में अलसी बहुत ज़्यादा रामबाण के तरीके से काम करता है। और जब ये अलसी आप लेंगे, यूज करेंगे, तो ये अलसी यानी कि फ्लैक्स सीड्स आपके डायबिटीज़ को धीरे धीरे जड़ से ख़त्म करेगा। तो हम क्या करेंगे, 2 चम्मच अलसी ले लेंगे। और जो मैं ये नुस्खा बता रही हूँ ये बिल्कुल इसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये आपको बिल्कुल गर्म नहीं करेगा। पहली बात तो आपको बिल्कुल गर्म नहीं करेगा, आप बिल्कुल बेधड़क होकर के, निश्चिंत होकर के आप ये नुस्खा यूज करना। तो यहाँ पे हम 2 चम्मच अलसी ले लेंगे। अब इसके बाद में इसमें दूसरी सामग्री हम लेंगे, वो है दोस्तों ये है मेथी दाना। आपको अपनी किचन में ये मिल जाएगा। तो हमें लेना है मेथी दाना बराबर क्वांटिटी में, यानी कि 2 चम्मच मेथी दाना। तो जितनी भी सामग्री मैं आपको इसमें डाल रही हूँ, ये सभी सामग्री आपकी डायबिटीज़ को बिल्कुल जड़ से ख़त्म करने में बहुत तेज़ी से मदद करेंगी। तो हम क्या करेंगे, इसमें बराबर क्वांटिटी में 2 चम्मच मेथी दाना डाल दिया है। अब इसके बाद में इसमें तीसरी सामग्री हम लेंगे, वो है दोस्तों कलौंजी। तो ये कलौंजी भी आपको पंसारी की दुकान पर आराम से मिल जाएगा। ये कलौंजी हम अचार वगैरह में यूज करते हैं, सब्जी वगैरह में यूज करते हैं और इस कलौंजी को हम बहुत सारी चीज़ों में यूज करते हैं। इसे खाने में, में ही यूज किया जाता है, तो इसलिए आप घबराएं बिल्कुल नहीं। तो आप क्या करें, आप देख सकते हैं कलौंजी के दाने इस टाइप से होते हैं, आप पहचान लीजिए। और आप किसी भी पंसारी की दुकान पर आप मांगेंगे कि कलौंजी दे दो तो वो कलौंजी दे देगा। तो आप क्या करें, इस तरीके से 2 चम्मच आप कलौंजी डाल दें। हमें सामग्री की क्वांटिटी बिल्कुल इक्वल रखनी है, यानी कि 2-2 चम्मच का रेशियो लेना है। तो आप इसमें मैंने ले लिया है 2 चम्मच अलसी, 2 चम्मच मेथी दाना, 2 चम्मच कलौंजी। अब इसके बाद में चौथी सामग्री इसमें हम लेंगे, वो है दोस्तों दालचीनी की लकड़ी। तो यहाँ पे हम दालचीनी की लकड़ी ले लेंगे। आप चाहे तो दालचीनी का पाउडर भी ले सकते हैं, लेकिन पाउडर में मिलावट हो सकता है, तो इसलिए आप मेरी माने तो दालचीनी की लकड़ी ही लें। तो यहाँ पे मैंने 2 लकड़ी डाल दी है छोटी छोटी सी।
दालचीनी की। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, इस लकड़ी को थोड़ा सा हम तोड़ देंगे क्योंकि ज़्यादा बड़ी है। और दोस्तों इस नुस्खे को आप ज़रूर ट्राई करना और रिजल्ट आप खुद देखेंगे, पहले दिन से ही आपको रिजल्ट मिलेगा। और अब हम क्या करेंगे, इस तरीके से इस लकड़ी को हम तोड़ देंगे जितना टूट सके, और नहीं टूट रही तो कोई बात नहीं है। अब इसका हम बना लेंगे एक फाइन पाउडर। तो चलिए इन सभी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे और इसका बना लेंगे पाउडर। तो आप इस तरीके से जि-, जितना, जैसे कि मैंने आपको दो दो चम्मच बताया है सारी सामग्री की, तो अगर आप चाहें थोड़ा ज़्यादा पाउडर बनाना तो फिर आप क्या करें, आप चम्मच का नाप ले लीजिए, कोई भी चम्मच का नाप ले लीजिए, थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा क्वांटिटी में आप इस पाउडर को बना भी सकते हैं और इसको आप स्टोर कर सकते हैं। तो चलिए अब मैं इस पाउडर को बना लूँगी मिक्सी से। और दोस्तों आप इसको ट्राई ज़रूर करना मेरे कहने पर, आप बिल्कुल घबराना बिल्कुल नहीं। तो चलिए मैं इसका पाउडर बना लेती हूँ। तो ये, ये लीजिए दोस्तों, यहाँ पे इसका पाउडर बन चुका है। और अब इस पाउडर को हम एक कटोरी में ट्रांसफ़र कर रहे हैं और फिर मैं आपको दिखाती हूँ इसका मैंने कितना बारीक पाउडर बनाया है। दोस्तों आप अगर डायबिटीज़ की दवाइयाँ खा रहे हैं तो वो दवाइयाँ भी खाते रहें, एकदम से बंद नहीं करें। आप देखना दोस्तों, जब आप इस पाउडर का सेवन करेंगे, आप इसको खाएंगे पाउडर को, तो आपके डॉक्टर खुद ही आपकी दवाइयाँ बंद कर देंगे, क्योंकि इससे आपकी जो डायबिटीज़ है वो धीरे-धीरे नियंत्रित होगी और उसके बाद में यानी कि कंट्रोल होगी और उसके बाद में धीरे-धीरे जड़ से आपकी डायबिटीज़ ख़त्म हो जाएगी। अब मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोलूँगी कि आपकी 15 दिन में ख़त्म हो जाएगी, नहीं दोस्तों, डायबिटीज़ है और ये डायबिटीज़ धीरे-धीरे ही ख़त्म होती है, आपकी जड़ से ख़त्म हो जाएगी। तो हम क्या करेंगे, इस टाइप का पाउडर बना करके और किसी एयर टाइट डिब्बी में इसको हम भर करके रख लेंगे। लीजिए दोस्तों, ये नुस्खा बिल्कुल तैयार है आपका और इसको आप एक बार बना लें और इसको आप आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। आप इसको एक महीने के लिए, दो महीने के लिए आराम से बना सकते हैं। तो अब आप क्या करें, इस पाउडर को आप खाएंगे कैसे वो भी मैं आपको बताती हूँ। और अब हम इसको, आपको जो मैंने यहाँ पे पाउडर बना के दिखाया है, इसको आपको रोस्ट वगैरह कुछ नहीं करना है, आपको डायरेक्ट ऐसे ही पीसना है, तभी आपको ज़्यादा फायदा करेगा। अब हम क्या करेंगे, एक गिलास गुनगुना पानी लेंगे और आपको किस तरीके से इस पाउडर को खाना वो भी मैं आपको बताती हूँ और इसके साथ परहेज क्या करना वो भी मैं आपको बताऊंगी, इसलिए वीडियो में आप बने रहिए, पूरा वीडियो देखना। तो अब आप क्या करें, इसमें से एक चम्मच पाउडर लीजिए और आप चाहें तो आप पहले पाउडर खा लीजिए, यानी कि जैसे एक चम्मच पाउडर लीजिए और आप चाहें तो पहले पाउडर खा लें और उसके बाद में ये गुनगुना पानी पी लें। यदि आप ऐसे नहीं खाना चाहते हैं तो आप इस पाउडर को इसी पानी में डाल दें, एक चम्मच पाउडर को, और आप इसको घोल करके, ये देखिए, घोल करके आप इसे पी लीजिए, जैसे आपको सुविधा लगे। दोस्तों मैं सच बोल रही हूँ कि आप देखना कि आपको पहले दिन से ही इसका रिजल्ट मिलेगा। आप जब इस पाउडर का यूज करेंगे ना, जब उपयोग करेंगे, पिएंगे, तो सबसे पहले आप अपनी डायबिटीज़ नाप लेना और उसके बाद में इस पाउडर को मतलब यूज करना, यानी कि खा लेना, और दो घंटे बाद आप अपनी डायबिटीज़ नाप लेना। लेकिन इसके बीच में आप मीठा वगैरह कुछ ना खाएं।
आप देखना आपकी डायबिटीज़ कम मिलेगी। आप इसके ज़रूर ट्राई करना। अब आपको लेना कैसे है, इसे आपको सुबह खाली पेट, यानी सुबह जब आप फ्रेश होंगे उसके बाद खाली पेट आप इस जूस को पी लीजिए, इस पाउडर को पी लीजिए, चाहे तो पानी के साथ में घोल करके या फिर इस तरीके जैसे मैंने बताया था। आप सुबह शाम दोनों टाइम इस टाइप से इस पाउडर को लीजिएगा। आप इसको लगातार 2 महीने से 3 महीने तक आप इसको लगातार लीजिएगा। आप देखना आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल होगी पहले और उसके बाद धीरे धीरे ख़त्म होगी। बहुत से भाई बहन ऐसे होते हैं कि दवाइयाँ भी खाते रहते हैं फिर भी उनकी डायबिटीज़ बढ़ी रहती है। लेकिन दोस्तों आप इस नुस्खे को ट्राई करना। इसमें जो मैंने सामग्री डाली है, सारी सामग्री इसमें जो चीज़ें मैंने इसमें यूज की हैं, सारी चीज़ें डायबिटीज़ को ख़त्म करने में काम करती हैं बहुत तेज़ी से। इसका रिजल्ट आप खुद देखेंगे जब आप इसको यूज करेंगे। तो आप इस तरीके से इसका पाउडर बनाइए और इस नुस्खे को लीजिए, यानी कि सुबह खाली पेट लीजिए और शाम को आप खाली पेट, यानी कि 5 से 6 बजे खाना खाने के पहले आप ले लीजिए बस। यानी कि दोपहर के जब आप खाना खाएंगे तो 5 घंटे बाद आप इस लिक्विड को ले लीजिए और बस हो गया। अगर आपको अपनी डायबिटीज़ जड़ से ख़त्म करनी है तो दोस्तों लगातार इसका सेवन 3 महीने तक आप करिए। आप जो दवाइयाँ भी ले रहे हैं डायबिटीज़ की, तो आप अपने डॉक्टर से पूछ करके आप उस दवाइयों को भी बंद कर सकती हैं, लेकिन डॉक्टर की सलाह लेने के बाद में। आप देखना आपके डॉक्टर ही दवाइयों को बंद कर देंगे। और इसके साथ में जो आप परहेज करते हैं डायबिटीज़ का, यानी कि जैसे कि आप मीठा नहीं खाएंगे, आप तली भुनी चीज़ें नहीं खाएंगे, मैदे की चीज़ें नहीं खाएंगे, तो आपको परहेज करना है इसके साथ में बस। आप देखना आपकी डायबिटीज़ धीरे धीरे जड़ से ख़त्म हो जाएगी हमेशा के लिए और आपको डायबिटीज़ से छुटकारा मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो अगर आपको मेरा पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं मिलती हूँ नई वीडियो के साथ नए नुस्खे के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।